देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से खबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबह में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। मंतरी जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे। विधान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधान सभा में विधान सभा में ये जानकारी थे। ये मंति जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में इन्होंने उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। कुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी, 2005 की बाद की न्यूपती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सबाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई। विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सबा में उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरी वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के रिकित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विधि मंत्री जगदीज देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकही है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी होई विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को ये बहाल नहीं करेंगे विधान सवाब है उन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी थी से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंतری ज immense डेवड़ा ने लिखित जवाब में यह जानकारी पठल पर रखी है यह बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तक 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे। 2005 के बाद जो साच की खेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सबा में उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थी। 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की नुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विदान सबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विदान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थी। 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें। उबाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी सामने आई है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें। वह बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी। एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। दोजार पाँच की बाद की न्यूकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है। पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबाब में एक सवाल के लिखेत जवाब में ये जानकारी दी गई। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी थी। 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सबाब है इन उनने उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। राइब के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विथिमंत्री जग्दीश दिवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बने वो बासे ख़बर पुरानी पेंशन भाहली नहीं होगी अब अब बासे में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निवक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबाब में सवाल के लिखे जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। मंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे। अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधानसभा में सवाल के लिखत जवाब में ये ज्यानकारी सामने आई है। वितिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखत जवाब में ये ज्यानकारी पठल परखी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्यूकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनोंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाल से खबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्यूक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है बत्ते मंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधानस सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्ती मंत्री जकदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साज की सेवाब लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बात से कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दोजार पांच के बाद जो सवाब लिखती हुए उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक दोजार प और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें वो बासे कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सبह में सवाल के रिखे जवाब में यह जानकारी सामने आई है वितिमंतरी जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में यह जानकारी प्ठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे। वो बाल से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे। 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में इन्होंने उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वाद से कबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी, MP में सरकारी करmanचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी, 2005 की ये बाद की निउत्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है, वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है, ये बड़ी खबर है, पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई, दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पु 2005 की बाद की नियुक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंतरी जगदीष देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर अब पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबह में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। विधान सभा में पुरानी पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी गई। दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तक दोजार पांच की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में उत्तर दिया है। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें। पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी। जडीश देवडा ने लिकित जवाब में ये जनकारी पठल पर रकि है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल लेंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को ये बाद नहीं करेंगे लिधान सवाब है उन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे उबाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो सवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को बाद नहीं करेंगे लिधान सभा में उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सबा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सबा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब दोजार पांच की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब ह इन्होंने उत्तर दिया है प्रसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी बत्तक 2005 की पेंशन को भी बहाल नहीं करेंगे विधान सबा में इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे वबासे ख़बर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के रिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवावे इनों ने उत्तर दिया है परकी है यह बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से खबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारे कर्मशारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नुक्ती में पेंशन देने का कोई परस्ताव नहीं है सबारे सबार के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विदान सभा में सवाल के लिखिट जवाब में ये जानकारी सामने आई है, वित्यमंत्री जगदीष देवड़ा ने लिखिट जवाब में ये जानकारी पठल परक ही है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे वो बाद से कबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी ख़बर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में थना ये बड़ी खाबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशाइओ के बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाद नहीं करेंगे विधान सभा में इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे उबाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विधिमं की नियुक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में यह जानकारी और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वोबासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखे जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में यह जानकारी पठल परकी है यह बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सब्बा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गए थी विथिमंत्री जगदीश दीवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी थी और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर अब पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सबह में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्मंत्री जगदीश देवड़ा ने लिखित जवाब में 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बने वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी सामने आई है वितिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी पठल परकी है यह बड़ी ख़बर है पुरानी पेंशन बहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दोजार पाँच के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको दोजार पाँच के पहले की पेंशन देंगे क्या तो ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्त दोजार पाँच की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वबासे कबर पुरानी पेंशन भाली नहीं होगी अब पी में सरकारी करमचारियों की पुरानी पेंशन भाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की नूकती में पेंशन देने कا कोई प्रस्ताव नहीं है वदान सवाब में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामें आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को बहाल नहीं करेंगे विधान सभा में उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बाल से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुराणी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुराणी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनों ने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाद नहीं करेंगे विधान सभा में इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सबा में उत्तर दिया है और अब देखिए 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी दोजार पांच के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या तो ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्त दोजार पांच की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से कबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एंपी में सरकारी कर्मचारिऊं की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्युक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है ज़ांसवा में सावाल के लिखे जवाब में ये जानकानी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी दी। विधान सभा में पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी दी। विधान सभा में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी दी। विधान सभा में पुरानी पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी दी। दोजार पांच के बाद जो साच की सिवाब लिखती हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तब दोजार पांच की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सभाब है इन्होंने उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी करमचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी कि 2005 की बाद की नियुक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी दी 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सबा में इन उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवड़ा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है व्रदान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे वबासे ख़बर पुरानी पेंशन भाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सभा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन भाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो सवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंदीश जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भाहल नहीं करेंगे लिधान सवाब है उनने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारीं के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबह में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विश्चि मंत्री जग्दीश देवड़ा ने लिखित जवाब में ये जानकारी बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सभावे इन्होंने उत्तर दिया है यह बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारी की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाद नहीं करेंगे विधान सभा में इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वाlaw सेखबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्युकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंदी जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सबा में इन उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में सवाल के लिखत जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखत जवाब में यह जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी थी वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंतरी जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सभावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे वाई से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तबाben सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। विधान सभा में पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तक दोजार पांच की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में उत्तर दिया है। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें। और अब ये मंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सवाव में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। विधान सभा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है। विध्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई। विध्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्युक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्थाम नहीं है विधन सबहा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई थे। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। विधान सबा में पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। दोजार पांच के बाद जो साच की सिवाब लिखती हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तब दोजार पांच की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सबाब है इन्होंने उत्तर दिया है। और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। परानी पेंशन बाहली नहीं होगी। कि 2005 की बाद की नियुक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वोबासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है मत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनों ने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउपती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधांस सभा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जग्दीश देवड़ा ने लिखत जवाब में ये जानकारी बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्हों ने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे वबासे ख़बर पुरानी पेंशन भाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सवाव में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन भाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वोबाल से कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में इक सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे दीवडा का कहना है की ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनों ने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन भाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सवाव में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई है विद्ध्यमंत्री जगदीश देवडा में लिखत जवाब में ये जानकारी बत्तक 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सभावे इनोंने उत्तर दिया है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभाव में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखत जवाब में ये जानकारी बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे वो बात से ख़बर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सवाव में सवाल के रिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को ये बाहल नहीं करेंगे लिधान सवाब है इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है उबाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है ये बड़ी ख़बर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारीं के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विश्तिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए है उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंदि जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब दोजार पांच की पेंशन को यह बाहल नहीं करेंगे विदान सबावे इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सबाव में सवाल के लिखे जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में यह जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में यह जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या यह मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है उन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वबाल से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है दोजार पांच की बाद की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विद्न मंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिउक्ती हुए उतको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बात से कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो ये मंदी जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सबाब है इन उनने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबर है वो बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विस्तिमंत्री जगदीश देवड़ा ने लिखित जवाब में ये जानकारी बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से कबर अब पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्यूकती में पेंशन देने का कोई प्रस्थाव नहीं है विदान सबह में सवाल के लिखे जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वबास एक खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। वबास एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी दी। 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। उबाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबाब में सवाल के रिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे। 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में उनने उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। कि पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी गई। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी ख़बरें। वो बात से कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। में सरकारी कर्मचारिओं की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बात की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी ख़बरें। वबाल से कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी ख़बर है। पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है, वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है, ये बड़ी खबर है, पुरानी पेंशन बहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के कि में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वबासे कबर पुरानी पेंशन बहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी सामने आई है 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई विधि मंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में यह जानकारी दोजार पाँच के बाद जो सवाब लिखित हुए है उनको दोजार पाँच के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्त दोजार पाँच की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर है पुरानी पेंशन भाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सभा में सवाल के रिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन भाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखेत जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा ब लिखेत हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवड़ा ने लेके जवाब में ये जानकारी गई विधान सवाब है उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबने बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बात की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वितिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी वितिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से कबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है व्यदान सबह में सवाल के लिखे जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। विधान सभा में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। विधान सभा में पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। विधान सभा में पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। की नियुक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती है उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सबा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सबा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बात की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबा में एक सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई थी विस्ति मंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बात की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई ह वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुए है उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंदी जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सवाब है उनने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बात से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी वत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाल से खबर अब पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्यूकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सभा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी की दोजार पांच की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सभावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन भाहली नहीं होगी अब देखे 20 में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभाव में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन भाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंदी जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सभा में उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वितिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई। विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। 2005 के बाद जो सवाब लिखे हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तब 2005 की पेंशन कोई बहाल नहीं करेंगे लिधान सभा में इन उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। बत्ति जौनी को पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में एक एम वद्थान सभा में एक सवाल के लिखट जवाब में यह जानकारी दी गई विठिमंत्रि जग्दीश देवड़ाँ ने लिखAK देवाब से जानकारी पाइव और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी ख़बरे वो बाद से कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सबह में सवाल के रिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सवाव में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सवाब है इना उनने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बात से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंतरी जगदीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को ये बाहल नहीं करेंगे लिधान सभा में उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सबा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सबा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाद नहीं करेंगे विधान सभा में इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे उबाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न tractी में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी सामने आई है विध्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखत जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब दोजार पांच की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी अब पी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा हमें सवाल के रिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। विधान सभा में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें। विधान सभा में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे। उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे। विधान सभा में उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। भात से खबर नहीं होगी। अमपी में सरकारी कर्मचारिओं की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बात की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में सवाल के लि칫ित जवाब में ये जानकारी सामने आई है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थी। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इनोंने उत्तर दिया है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी। और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। विधान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारीं के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी। 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंद्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सभा में उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें। वह बाद से कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की न्यूकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की न्यूकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे। 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है। 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी। MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विदान सभाव में सवाल के रिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुरी होई। दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। में 2005 की बाद की नियुक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबामें एक सवाल के लिखत जवाब में यह जानकारी दी गई विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में यह जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है वजान सबाब में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जूड़ी हुई दर असल MP में सरकारी कर्मचारीों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गए विथिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सबाव में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारिओं के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विथिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाव में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सब्दा सब्दा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। वितिमंत्री जग्दीश देवड़ा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे। 2005 के बाद जो साच की खेवाब लिखती हुएं। उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या यह जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवाब है उन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें बात से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबाब में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सबाब में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सबाब में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन कोई बाद नहीं करेंगे विधान सभा में इना उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदांस सभा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई थै विष्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखत जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हैं उनको 2005 के पेंशन देंगे क्या यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनों ने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है मत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन उनने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखें जवाब में यह जानकारी सामने आई है वितिमंतरी जगदीश दिवडा ने लिखें जवाब में यह जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदानसभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदानसभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदानसभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वितिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी वितिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी इसर पांच की बाद की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है उदान सबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पतल परक् difficile यह बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जواब में यह जानकारी दी गई थे विथिमंत्री जगदीश दीवड़ा ने लिखित जवाब में यह जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की खिवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है मत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे वो बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी थे पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी सामने आई है वितिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विधिमंत्री जगणीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खवर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल elections एम पी में सरकारी करमशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न zucchती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबह में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गए वित्यमंद्री चग्दीश द्यवढ़ा ने लिखत जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाव में सवाल के रिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी प्ठल परकी है। ये बड़ी खबर है। पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंप्पी में सरकारी कर्मचारीं के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। दोजार पांच की बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विदान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनोंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है वितिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी पठल पर रखी है यह बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल M.P. में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाद नहीं करेंगे विधान सभा में इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे। विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारीं के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे। 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में इन्होंने उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वह बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है, वितिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वितिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई वितिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई थे विथिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सिवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सभावे इनों नहीं उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी सामने आई है विधिमंत्री जगदीश देवड़ा ने लिखित जवाब में यह जानकारी पठल परकी है यह बड़ी खबर है पुरानी पेंशन भाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को ये बाद नहीं करेंगे विधान सभा में इना उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सвाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वितियमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पड़ल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से खबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबह में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सबा में इन उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्सी मंत्री जग्दीश देवडा ने लिखत जवाब में ये जानकारी बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनों ने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वबाल से खबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निऊपती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सवाव में सवाल के रिके जवाब में ये जानकारी सामने आई है मिते मंत्री जगदीश देवरा ने लिके जवाब में ये जानकारी पठल परकी ہے ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई विथिमंत्री जगदीष देवडा ने लिखत जवाब में ये जानकारी का कहína है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को ये बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनोंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सवाव में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउपती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विठिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी Ultra 2005 के बाद जो सच की खेवा में लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सवावे इनों नहीं उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये ज जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी है। पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी है। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे। विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं की जाएगी। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। करेंगे विदान सवाब है इनों ने उत्तर दिया है और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें वो बाद से कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी करेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की नहीं बहाली नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाद नहीं करेंगे लिखान सवाब है इनोंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वबाथ से खबर है पोई पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी करमचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्युक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गए विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो सवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनोंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी से खपड़ है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी करमचारिοι की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है युक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे विधान सभा में पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब दोजार पांच की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सवाब में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सभा में उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान्स सबा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्मंत्री जगदीश देवड़ा ने लिखत जवाब में ये जानकारी थे और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बात से कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबह में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गए। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थी। 2005 के बाद जो साच की खेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सबा में उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वबासे कपर हैं पुरानी पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। ये जानकारी सामने आई है, वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है, ये बड़ी खबर है, पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई, दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी, 2005 की बाद की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है, विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई, वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सबाव में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी होई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी कई वित्यमंत्री जग्दीश देवडाने लिखित जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बास एक खबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पूरानी पेंशन बाहल नहीं की जाए़िगी 2005 के बाद की निवक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है वह बासथ उन्पार में सवाल के रिकर जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी दी। विधान सभा में पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी दी। दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तक दोजार पांच की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में उत्तर दिया है। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें। उपाल से खबर हैं पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी। कि 2005 की बाद की नियुक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में यह जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वबासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखे जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में यह जानकारी पठल परकी है यह बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सभावे इनों ने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरा मंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी है। पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी है। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे। विधान सबा में पुरानी पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी गई। 2005 के बाद जो सवाब लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। तक रहें कि पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी, 2005 की बात की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विध्यमंतरी जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दोजार पांच के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको 2005 के पेंशन देंगे क्या ये मंतरी जगदीश देवडा का कहना है की ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करे और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें वो बासे खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई वित्मंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। वित्मंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्मंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे। वो बाल से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विदान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे। 2005 के बाद जो साच की खेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे। विधान सबा में उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वो बाद से कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी। ये जानकारी सामने आई है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है। पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई। दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे। 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सभा में उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। जानकारी के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बात की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विदान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा ब लिगती हुए उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंति जग्दी देवड़ा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर पुरानी पेंशन भाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सवाव में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन भाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो ये जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सबा में उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधानसभा में सवाल के लिखए जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगधीश देवडा ने लिखए जवाब में यह जानकारी पथल पर रखी है यह बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई की दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखत जवाब में यह जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखत जव जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरें अमबात से खबर है पुरानी पेंशन बहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहल नहीं किये जाएगी 2005 के बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिकhet जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंदी जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सवाब है इन उनने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबर है वो बात से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से खबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं की जायगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन कोई बाद नहीं करेंगे लिधान सभा में इना उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे परानी पेंशन बाद नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारिएं की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की नियूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तमध दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वह बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी अब देखे बाद की नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी दोसार पाँच के बाद की न्यूप्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सब 들어오 में सवाल के रिके जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सवाब है इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वत्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। ने लिखे जवाब में ये जानकारी पेंशन बहाली नहीं होगी। में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें। वो बासे कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। ये मंति जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तक 2005 की पेंशन कोई बहाल नहीं करेंगे। विधान सभा में इनोंने उत्तर दिया है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी। विधान सभा में पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी। दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या। ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तब दोजार पांच की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सभाब है इन्होंने उत्तर दिया है। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें। बाद से खबर है पुराणी पेंशन बाहली नहीं होगी। कि 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के रिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है विद्यमंत्री जगडीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सभावे इनों ने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाहल से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वितिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहली से जुड़ी हुई दरसल M.P. में सरकारी कर्मशारियों के जुक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी सामने आई है 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में यह जानकारी दोजार पाँच के बाद जो सवाब लिखित हुए है उनको दोजार पाँच के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे वबासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सवाब में सवाल के रिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे दोजार पांच के बाद जो सवाब लिखती हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या तो ये मंदी जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को ये बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बासे खबर अब पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सबा में उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी दी से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंदी जगरी जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सभावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से कबर पुरानी पेंशन भाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभाव में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे बात से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंद्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सवाब है इना उनने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबह में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विद्धिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी यह बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल लेंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा लेखे जवाब में ये जानकारी की दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा ब भींदान सवाब उन्हें उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विस्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी आसे खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिए जवाब में ये जनकारी सामने आई है वित्य मंत्री जगदीश देवड़ा ने लिखित जवाब में ये जनकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखत जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बहाल नहीं करेंगे विधान सभा में उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाद से कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। विधान सभा में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे। दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। तब दोजार पांच की पेंशन को ये बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की निउपती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सवाब में एक सवाल के लिखेत जवाब में ये जानकारी दी गई। विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंद्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सवाब है इना उनने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बास एक खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधियमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सभावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभाव में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सबा में उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बात से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबह में सबाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वितिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विजान सबा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधन सबह में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है वजान सबाब में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल M.P में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विथिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखित हुए प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवाब है इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बने वो बात से कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सवाब में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखेत जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी थी 2005 के बाद जो सवाच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखें जवाब में यह जानकारी सामने आई है विद् Supreme जगदीश देवड़ा ने लिखें जवाब में यह जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई की दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बात की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सबाव में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जकदीश देवड़ा ने लिखित देंगे क्या तो ये मंत्री जकदीश देवड़ा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बहाल नहीं करेंगे विदान सबावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे वो बात से कबर पुरानी पेंशन बह जानकारी सामने आई है वितिमंत्री जकदीश देवड़ा ने लिखित जवी पठल परकी है ये बड़ी ख़बर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी है। पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बत्तक 2005 की पेंशन कोई बहाल नहीं करेंगे वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी होई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वो बाल से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है, वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है, ये बड़ी खबर है, पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई, दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी, दौसार पांच की बाद की निउप्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है, विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई, वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये ज जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बात से कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सवाब में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। विधान सभा में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे। दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। तब दोजार पांच की पेंशन को ये बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है। और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 25 कि बाद कि न्युक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्तावं नहीं है। विधान सवाह में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दे गए। विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंतरी जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी गई 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो ये मंतरी जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सवाव में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा ब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सबाब है इन उन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखत जड़ाब में ये जानकारी दी गए विथिमंतری जगदीश देवडा ने लिखत ज़वाब में 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सभावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरें बात से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बात की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुर मंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी मंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है मत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनों ने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारी के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान्स सबभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विध्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थी। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पाँच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सबह में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारीं के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई। और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें। वो बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी। MP में सरकारी कर्मचारियूं की पुरानी पेंशन बहाल neं की जाएगी। 2005 की बात की निजटी में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभाब में सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्य मंतली जगदीश देवड़ा ने लिखित जवाब में यह जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बने बात से कबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी है विस्तिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबह में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी होई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर अब पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सबह में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी वत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सभा में इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई था वित्यमंतरी जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी बत्तक 2005 की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे विदान सभावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बने वो बाद से ख़बर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के रिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखेत जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा ब लिखेत हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी है उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवड़ा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिदान सवाब है उन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बने बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब दोजार पांच की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सभावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से कबर पुरानी पेंशन भाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के रिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन भाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखेत जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखेत जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखेत हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सभा में उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी थी वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गए विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बास एक खबर पुरानी पेंशन बहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहली से जुड़ी हुई और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बासे कबर है पुरानी पेंशन बहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच के बाद जो सवाब लिखती हुएं उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब दोजार पांच की पेंशन को ये बाहल नहीं करेंगे विधान सवाब है इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबह में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें। वह बाद से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी। एंपी में सरकारी कर्मशारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। आज की बाद की न्यूक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई विथिमंतरी जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बात की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन को ना कि जाएगी 2005 की बाद कि नियुक्ति चाइब में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखत जवाब में यह जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जग्दीश देवड यह जवाम ने लिखत जवाब इस जान कारी का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सभावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बने वो बाद से कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी बत्तर दिया है बड़ी ख़बर है पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी की 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी थी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या यह जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे वित्हान सवाब में इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से खबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है वित्हान सवाब में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाद नहीं करेंगे विधान सभा में उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में यह जानकारी सामने आई है ये बड़ी खवर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन कोई बाद नहीं करेंगे विधान सभा में इनोंने उत्तर दिया है और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे बाद से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के रिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंतरी जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंतरी जगदीश देवडा ने लेकि जवाब में ये जानकारी दो हजार पाँच के बाद जो सवाब लिखित हुए उनको दो हजार पाँच के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंतरी जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बने वो बासे कबर है पुरानी पेंशन भाहली नहीं होगी एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सवाव में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन भाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी दी गए questão वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी ते 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या और अब देखे 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरे वो बाद से कबर अब पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई की ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बहाल नहीं करेंगे विधान सबा में इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी खबरें वो बासे कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ति में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में सबाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी होई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे दोजार पांच के बाद जो साच की सेवा में लिखती हुए उनको दोजार पांच के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंत्री जगदीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तक दोजार पांच की पेंशन कोई बाहल नहीं करेंगे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखत जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है कि यह बड़ी खबर है पुरानी पिशन भाली से जुडिए हूई दरसल सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखत जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखत जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बासे कबर पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सबह में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी 2005 के बाद जो साच की सेवा में लिखित हुए है उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या ये मंदी जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे लिधान सभा में उत्तर दिया है और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबर है वो बात से खबर है पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी वत्तब 2005 की पेंशन को भी बहाल नहीं करेंगे विधान सभा में इन्होंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बरे वो बासे कबर अब पुरानी पेंशन भाली नहीं होगी अब पी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखें जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखें जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन भाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन भाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी इसे खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान Сबा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है 2005 की बाद की नियुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे वो बाद से कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई थे वित्यमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी ख़बरे वो बाद से खबर अब पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सबह में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्शारी के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी थे 2005 के बाद जो साच की सेवाब लिखती हुए उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या तो यह मंत्री जग्दी देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है बत्तब 2005 की पेंशन को भी बाहल नहीं करेंगे विदान सवावे इनोंने उत्तर दिया है और अब देखें 20 मिनिट में 20 बड़ी ख़बने वो बात से खबर है पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 की बात की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विदान सभा में सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी सामने आई है विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी विस्तिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी दोजार पांच की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थी विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी दोजार पांच की बाद की नियुकती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है विधान सबाब में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल परकी है ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बहाली से जुड़ी होई दरसल मंत्री जग्दीश देवडा ने लिखे जवाब में यह जानकारी थी पुरानी पेंशन बहाली नहीं होगी MP में सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाएगी 2005 के बाद की न्यूक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है रधान सबह में सवाल के लिखे जवाब में यह जानकारी सामने आई है वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एंपी में सरकारी कर्मचारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। मंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे। विधान सबा में पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई थे। मंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे। विधान सबा में पुरानी पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सबा में एक सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी दी गई थे। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थे। और अब देखे बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरे। विधान सबा में पुरानी पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी पठल पर रखी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल MP में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जगदीश देवडा ने लिखे जवाब में ये जानकारी थी। 2005 के बाद जो सवाब लिखती हुएं उनको 2005 के पहले की पेंशन देंगे क्या। और अब देखें बीस मिनिट में बीस बड़ी खबरें। वो बाद से कबर पुरानी पेंशन बाहली नहीं होगी। में सरकारी कर्मचारिओं की पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी, 2005 के बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। वदान सवाब में सवाल के लिखे जवाब में ये जानकारी सामने आई है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा का कहना है कि ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। वित्यमंत्री जग्दीश देवडा ने लिखित जवाब में ये जानकारी पठल परकी है। ये बड़ी खबर है पुरानी पेंशन बाहली से जुड़ी हुई दरसल एमपी में सरकारी कर्मशारियों के पुरानी पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। 2005 की बाद की निउक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी गई। विधिमंत्री जग्दीश देवडा ने लेके जवाब में ये जानकारी दी। विधान सभा में पेंशन बाहल नहीं की जाएगी। मुक्ती में पेंशन देने का कोई प्रस्ताव नहीं है। विधान सभा में एक सवाल के लिखित जवाब में ये जानकारी दी।